जहिंद माई दियर फ्रेंड्स दिस दिनेज छडाव दिया एंड अगेन आए वेलकम चू आल इन माई यूट्यूब चैनल दा एक्जाम टॉपर्स जो अमारी टैंस की सिरीज चल रही है जिसके अंदर हमने पहले डिसक्स किया था कि टैंस कितने होते हैं कितने टाइप के होत तीन टैंस हमारे और रेडी पूरे हो चुके हैं उसके लिए आप इछले वीडियो देख सकते हैं यस माई दिया फ्रेंड्स आज हम बात कर रहे हैं प्रिजेंट पर्फेक्ट कांटिन्यूस टैंस की प्रिजेंट मतलब की क्या होता है हमारी पेले बात हो चुकी है यसे काम जो हम डेली करते हैं the work which we do daily in our life all the sentences are included in present simple and ऐसा काम जो पूरा कर चुके हैं the work which we have completed in present जैसे कि वह जा चुका है हम आ चुके हैं वह अपना काम कर चुकी हैं पिता जो आफिस में होच चुके हैं मम्मी खाना पका चुकी हैं ऐसे कितने भी sentences हो सकते हैं continuous मतलब की जो काम चल रहा है जैसे कि हम पढ़ाई कर रहे हैं वह आराम कर रहा है पिता जी ओफिस जा रहे हैं जो भी काम हो रहा है तो आज जो हम बात कर रहे हैं today we are going to start a very important tense and this one is called present perfect continuous अब इसके अंदर basically देखे हम तो क्या होता है काम पूरा भी हो चुका है और चल भी रह आए प्रेक्टिकल इस पॉसिबल नो प्रेक्टिकल इस नोट पुसिवल बट एंसे तैसा हो भी सकता है और होगा बिल्कुल कैसे हम बसिए याद रखना है कि जो हिंदी वाले sentence होते हैं हमारे इन दे हिंदी sentences के लास्ट में रहा है रही है रहे है आते हैं तो माइडियर फ् है रहे आ रहा था जिस वह जा रहा है प्रिजैन कंटिन्यूस हम पढ़ाई कर रहे है प्रेजन कंटिन्यूस प्रिजेंग्टे ऑफिस जा रह тебе हम सुबह से आराम कर रहे हैं पिता जी 15 मिनिट से काम कर रहे हैं मम्मी आदे गंठे से खाना पका रही है बच्चे दो गंठे से क्रिकेट खेल रहे हैं जब भी आखरी में रहा है रहा हूं रही है रहे है आ जाए और सेंटेंस की बीच में टाइम आ जाए कब से कब से लगा ह था हनै मरे खौनला हकुआ कि एससे हमारे पास में कि स्ट्रेक्ट्चर हैं जो हमेशा की तरह होते ही कि उस्चेट लब यूज और हए औहिस और ह मि race और और हमारी बात हो गई थी प्रिव्वेश वीडियो के अंदर कि परिफेक्ट के अंदर को कुन सी वर्ब लगती है ध्रॉर्ट फोर्म पोड़ेक्टेंच के अंदर अदर हमेशा ऐसे क्या होगा आईन जी का यूज़ करना है आईन जी कैसाथ लगाते हम फार्स्ट miracle के साथ आ इंजी का यूज़ करते हैं तो यहां पर परफेक्ट के लिए हमको थर्ड फार्म की रिकवार्मेंट पूरी करनी है एंड कांटिन्यूज के लिए फर्स्ट फार्म प्लस आएंजी अब एक साथ दो दो बार दों लिखने सकते हैं देट्स वाई हमारे पास एक वर्ग होती बी बी हमारे फर्स्ट फार्म में है परफेक्ट पूरा करने के लिए या फिर थर्ड फार्म की रिकवार्मेंट यूज करने के लिए हम इसमें लगा देते हैं तो क्या बन जाता है बिन तो यह क्या हो गया हमारा बिन इस बिन ने क्या करा वर्ग की थर्ड फार्म की रिकवार् ये बात में टाइम जो आ रहा हं कि कब से कहां से तो यूज इसे लिए क्या होगा और झीन्स और फॉर में यूज करना है अब स तक तो हमें कोई प्रॉब्लम नी थी यहां तक का सब कुछ बढ़िया चल रहा था हम और वैसे कि वैसे यह तो आप जानते हो पहले से हैज हम कब यूज करेंगे फिर भी उसके लिए और लिखा हुआ है whenever we will use he she eat or singular in kya satka laga has yes but it's not compulsory always we used here singular subjective we may used here i v you then pull around we will use how you यहां तक तो किलिए रहे हैं yes my dear friends next नई चीजह हमारे पास सेंस और फॉर अप सिंस और फॉर के लिए लिखा हुआ है point of time or period of time उसको और इजी तरीके से समझने के लिए हमने एक चीज़ों लिखे यहां पर सिंस सिंस का यूज कपकप करेंगे जैसे कि the name of the days name of the days a day kcb day can name I just a key Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday like this name of the month kc main again nama jam January February March April कोई से भी स्मंद का नाम आजाए name of the years कि साल का नाम आजाए 2008-2009 1984 2020 whatever morning evening आजाए noon आजाए को डेट आजाए या पिछला टाइम आजाए लास्ट टाइम आजाए तो क्या यूज करेंगे हम सेंस इन सब के लिए क्या यूज होगा सिंस बट यह कंपल्सरी नहीं होता है कि हमेशे इसा भी हो यहाँ पर फॉर आजाएगा फॉर का यूज कप करेंगे हम कोई डेज आ जाए जैसे कि कोई एक्जाम पर लिए हमने यहाँ पर एक पेलाई सेंटेंस हमारे पास हम दो सबसे पहले हम दो गंटल से क्रिकेट खेल रहे हैं तो हमके लिए क्या आगया वी और वी के साथ लिए करेंगा है वी हाव बिन प्लेंग क्रिकेट फॉर टू डेज आवर से तो यहाँ पर आजाए फॉर टू आर्स क्योंकि यहाँ पर पता नहीं है कि कौन से टाइम के बात हो रही है दो गंटे दो लेकिन ओ कौन से दो गंटें इसी की जगे अगर यहाँ पर रहता क्यम दो बारा बज़े से कर रहे हैं तो सिंस टुए लोग लोग टू लोग अगर ओक लोग में कोई टाइम आया हुआ है तो हम क्या उस करेंगे सिंस यस मैं डियर फ्रेंड नेक्स सेंटेंस विहाँ वह सुबह से आराम कर रही हैं शी हाइस बीन केकिंग रेस्ट अब मोर्निंग है तो क्या यूज़ होगा यहाँ पर सिंस मैं दो गंटे से आफिस जा रहा हूं तो आई में की लिए आई हैव बेन गौइंग टो ओफिस फॉर टू डेस एसे कितने भी सेंटेंस हो सकते हैं ऐसे ही कुछ और एक्जांपल्स हम ले लेते हैं जैसे कि हमने बात के यहाँ पर प शुर्ण से मोरिंग लेकिन हमने बात के कि पिताजी दू बजे से यह सुबह आट बजे से अगबार पढ़ रहे हैं पिताजी आट बजे सब्सक्राइब पढ़ रहे हैं तो फिर जाए आपका फादर हाइस बीन रीडिंग निूस पेपर सिंस एच अच अच लोग तो प्लो ओसे एसे आफर में टू संटेसरी बनाई हैं जैंटेंस हमारे नेगेटीव हो सकते हैं तो नेगेटीव के लिए आपको कुछ नहीं करना है नहीं आदिन नाहीं नहीं टू नहीं तो तो दो इसमें सी अच वीडियो इस बीडियोश सब्सक्राइब ख़तीन जूर प्रश्ट सेंटेंस and we are doing negative form of this that's why structure will be subject has have or yeah hey हमारी क्या और जलरी वर्ब और जलरी वर बोल सकते हो आप इसको प्राइमरी और जलरी बोल सकते हो helping word बोल सकते हो साहिक रिया बोल सकते हो ही याद रखना है बस क्या बोलना है तो क्या हो जाया इसके साथ not क्योंकि सेंटेंस हमारा क्या हो रहा है नेगेटी हो रहा है not been बिल लगाना है फर्स्ट फार्म के साथ आएंजी ऑबजेक्ट शीनस और फोर और अगें सेंस इस उस्ट फॉर पॉइंट फॉर इस उस्ट फॉर पिरिए अफ टाइम तो सेंटेंस एंदर हमारा कुछ नहीं होगा हिंदी दू दिन से ऑफिस नहीं जा रहा हूं सब में नहीं लग जाएगा वर इस ट्रॉक्टर में है जो के साथ नोट लग जाएगा ती हापर क्या होगा we have not we have not been playing cricket for two hours she has not been taking rest since morning I have not short में हम hasn't haven't be used कर सकते हैं यस फिर क्या होगा आगे यहीं सेंटेंस इसके अलावब अगर दूसरे सेंटेंस भी होते हैं जैसे कि वह सुबर से खाना नहीं पका रही है तो क्या हो जाता she has not been cooking food since morning हम दो इंटे से खाना नहीं खा रहे हैं तो क्या करेंगे we have not been eating food for for two hours but is a sentences आपका interrogative भी हो सकते हैं और interrogative बनाने के लिए कुछ नहीं करेंगे हम जानते हैं आप सभी nothing to be done सिर्फ जो auxiliary verb है helping verb है वो बहार आजाएगी और यहां पर helping verb क्या हमारे पास has or have है जो बहार आएगा subjective के बाद बीन first form plus ing plus object then sensor for and yes you know that since is used for period of time and for is used for point period of time and since is used for point of time clear it yes my dear friends since can use carrying a point of time के लिए and for is used for period of time we must clear it yes then the sentence के अंदर क्या होगा यहां से तो नहीं हटेगा क्योंकि सेंटेंस आपका क्या हो रहा है यहां पर यह नहीं हटेगा तो क्या लग जाएगा क्या हम दो गंटे से क्रिकेट खेल रहे हैं क्या वह सुभे से आराम कर रही है क्या मैं दो दिन से ओफिस जा रहा हूं यह क्या होगा आपका हिंदी में इंटेरोगेट यू तो बस इसमें भी हम क्या कर देंगे यहां से नौट हटाएंगे और है जे अमारा बहरा आजाएगा है जीओ बहर इस्ट्रेक्टर के अंदर प्रक्या हुआ है वी यह भाहा है वी बैण क्रिकेट फोर्ट तूर सं यहाँ फर हैस बहरा आ जाएगा has she been taking rest since morning यहाँ पर है वाजाएगा है I've been going to office for two days essay or the sentence are the first thing in this candle we have for has a bar lana making up cuz the sentence a your sentence may be possible in interrogate you negative you and interrogate you hey that's why we must use has or have in the first of the structure then we will use subject not been the first plus ing since or for as you know that then what happened फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा क्या हम दो गुंटे से क्रिकेट नहीं खेल रहे हैं क्या वह सुब्छे से अकाम आराम नहीं कर रही है क्या मैं दो दिन से office नहीं जा रहा हूं यस तो यहाँ पर क्या होगा हमारे sentence के अंदर है वाहर आ जाएगा और इसके बाद लग जाएगा हमारा subject कैसे like this have we not been playing cricket for two hours what is can there be carrying him his mahar has she not been taking rest sensor morning or is can there be here by her है है वाई not या फिर एक और सिंपल सा तरीका है जो आप अच्छे से जानते हो is not come direct बाहर भी लागा सकते हैं कैसे just like it hasn't या फिर हेवंट subject बाकी पुरा पुरा इस ट्रेक्चर जो भी हमारा है and question mark in the last term yes my dear friends तो यह क्या था हमारा present perfect continuous tense इसकी आपको और क्या करने है थोड़ी सी practice आगे बढ़ा नहीं अगर इसकी भी आप 10 या भी sentences बना लेते हैं self तो इसकी practice आपको बहुत अच्छे से बहुत क्लियर हो जाएगी yes my dear friends then enough for today जैहिन थैंक यू वरी मच जैहिन उन्स काईपक यू इसकी आपको तो जब हो जाएगी एपको जाएगी आपको यू जाएगी झाल